हेलो गाइस, आपका स्वागत है physics PYQ for NEET JEE and CBSE में। अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।
इस क्वेश्चन में कह रहा है a ball P is dropped vertically and another ball Q is thrown horizontally with the same velocity from the same height and at the same time if the air resistance is neglected then चार ऑप्शन दिए हैं, चार ऑप्शन में बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। क्या बॉल P जो है Q से पहले पहुंचेगी ग्राउंड पर, या बॉल Q जो है P से पहले पहुंचेगी ग्राउंड पर, या दोनों बॉल जो है सेम टाइम पर पहुंचेंगी, या the respective mass of two ball will decide the time. भाई ऐसा है, इस क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, लेकिन इस क्वेश्चन, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना। मैं यहाँ पर इस फोर्थ ऑप्शन को भी प्रूव करूंगा। बहुत सारे बच्चे ऐसा है, वो सोचते हैं कि अगर मान लो एक बहुत भारी पत्थर लिया और एक छोटा सा पत्थर लिया, दोनों का मास अलग है, जो भारी वाला पत्थर है उसका मास बहुत ज्यादा है, एक छोटू पत्थर लिया उसका मास कम है, तो जो भारी वाला पत्थर है उसका टाइम जा-, उसको टाइम कम लगेगा ग्राउंड पर आने में, और जो छोटू पत्थर है उसको टाइम ज्यादा लगेगा। ऐसा मेरे बहुत सारे छोटे भाई लोग हैं, वो ऐसा समझते हैं, है ना। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं इसका आंसर आपको जरूर बताऊंगा। तो पहले क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। भाई मान लेते हैं ये कोई टावर है, है ना, ये टावर है मेरे भाई, इस टावर की हाइट है एच, टावर की हाइट है एच। इसने बोला है कि भाई इस टावर की हाइट से पी बॉल, जो पी बॉल है, है ना, बॉल पी, इसको ड्रॉप कर दिया गया वर्टिकली इसी तरह से। इसका मतलब इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो। हाइट एच है, इनिशियल वेलोसिटी इसकी जीरो हो गई। अब जो दूसरी बॉल है क्यू, दूसरी बॉल क्यू है, सेम हाइट से ही इसको इस तरह से फेंका गया है, इस बॉल को इस तरह से फेंका, यानी कि इसको हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दी। इसकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी वो तो जीरो नहीं होगी, लेकिन इसकी वर्टिकल वेलोसिटी ये क्या होगी, U V that is equal to zero. Vertical direction में वेलोसिटी का कंपोनेंट जीरो होगा, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी किस डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, तो वर्टिकल कंपोनेंट वेलोसिटी का जीरो होगा। क्लियर है मेरे भाई? तो इस केस में भी initial velocity zero, vertical component, इस केस में भी initial velocity zero, vertical component. तो दोनों केसेस में इनिशियल वेलोसिटी जीरो है वर्टिकल कंपोनेंट वाली। क्लियर है? तो जब बॉल का मूवमेंट वर्टिकली हम देखेंगे, इस तरह से बॉल आएगी, तो हम हमेशा वर्टिकल कंपोनेंट की बात करते हैं। ये प्रोजेक्टाइल में भी हम करते हैं और motion under gravity में भी हम यही चीज करते हैं। तो हम वर्टिकल कंपोनेंट देखेंगे वेलोसिटी का।
तो दोनों केस में वर्टिकल कंपोनेंट वेलोसिटी का जीरो है। क्लियर है? अब हम यहाँ पर इक्वेशन लगाएंगे S is equal to U T plus half A T square की। तो भाई दोनों बॉल की बात करेंगे, पहले पी बॉल की बात करते हैं। कितने हाइट से फेंका, इसको एच हाइट से फेंका, तो भाई इसको भी चेक कर लो, रेफरेंस पॉइंट है हमारा, ये पॉजिटिव ये नीचे नेगेटिव, तो हमारा रेफरेंस पॉइंट यही है, पूरा टावर की हाइट है, ये रेफरेंस पॉइंट है। रेफरेंस पॉइंट से इसको फेंका तो इसका डिस्प्लेसमेंट हुआ minus H, initial velocity UP into time लगता है मान लो TP plus half acceleration due to gravity minus G, क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमेशा डाउनवर्ड एक्ट करता है, माइनस जी ध्यान रखना, और टीपी का स्क्वायर। इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से आ गया minus H is equal to half minus G into T P square. Clear है? ये माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो टी पी तुम्हारे पास आ गया square root of two H upon में जी। आप यहां से देख सकते हो टाइम पीरियड किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, हाइट के ऊपर और एक्सिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के ऊपर। मास के ऊपर तो कतई डिपेंड नहीं कर रहा, मास के ऊपर कतई डिपेंड नहीं कर रहा। इसका मतलब ऑप्शन जो फोर है, ऑप्शन फोर तो बिल्कुल ही गलत हो जाता है, ऑप्शन फोर बिल्कुल ही गलत हो जाता है। बट आप थोड़ा सा थाम के बैठिए, वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं यहाँ पर प्रूव करूंगा मास का रोल किस तरह से प्ले होता है। लोग ऐसा सोचते हैं कि भाई कोई भारी चीज़ है वो जल्दी गिरेगी नीचे और कोई हल्की चीज़ है उसको कम टाइम लगेगा। थोड़ा सा थाम कर बैठिए, दिल थाम कर बैठिए, वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो टीपी आपको पता चल गया, ये मिल गया। सिमिलरली मैं अगर टीक्यू की बात करूं, यानी कि जो क्यू बॉल है उसको कितना टाइम लगेगा, सेम हाइट से फेंका तो माइनस एच, इनिशियल वेलोसिटी इसकी भी जीरो है, half acceleration due to gravity minus G, और ये हो जाएगा टी क्यू का स्क्वायर। भाई इसको सॉल्व करोगे तो ये भी तुम्हें यही मिलेगा, T Q is equal to square root of two H upon में जी। तो आप यहां से देख सकते हो दोनों के लिए जो टाइम पीरियड आया T P is equal to T Q, ये आपको क्लियर है। तो इसका मतलब दोनों को सेम टाइम लगेगा, दोनों बॉल को ग्राउंड पर आने में सेम टाइम लगेगा। इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल सही हो जाता है। क्लियर है? तो बॉल पी जो है ग्राउंड पर पहले पहुंचेगी, ये भी गलत है। बॉल क्यू ग्राउंड पर पहले पहुंचेगी, ये भी गलत है। दोनों बॉल सेम टाइम पर पहुंचेंगी क्योंकि मास के ऊपर डिपेंड नहीं करता। ये जो केस है मास के ऊपर डिपेंड नहीं करता। The respective mass of the two ball will decide the time, ये तो मैंने बता ही दिया, मास के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा, तो ऑप्शन थ्री जो है सही हो जाता है। क्लियर है यहाँ तक? अब मैं अपने भाइयों का ये डाउट जरूर क्लियर करूंगा कि भाई जो भारी चीज है, है ना, जिसका मास ज्यादा होता है उसको, उसको जा-, उसको कम टाइम लगता है और जिसका मास कम होता है उसको ज्यादा टाइम लगता है। ऐसा बहुत सारे भाई लोग सोचते हैं। इस डाउट को क्लियर करते हैं। देखो भाई मान लेते हैं एक छोटा सा मास का टुकड़ा है, ये स्मॉल एम, एक बड़ा मास का टुकड़ा है, क्यों, ठीक है ना भाई, ये हो गया बड़ा मास का टुकड़ा जिसका मास है कैपिटल एम। क्लियर है? दोनों को सेम हाइट से फेंका है, दोनों की वेलोसिटी सेम है, सब कुछ सेम है, ध्यान रखना। सेम हाइट से फेंका, सेम वेलोसिटी से। ये केस, ये, ये जो केस है ना, ये तभी वैलिड है जब दोनों को सेम हाइट से फेंकेंगे, सेम वेलोसिटी से फेंकेंगे, ये ध्यान रखना। सेम हाइट सेम वेलोसिटी, ठीक है मेरे भाई, ये चीज बिल्कुल ध्यान रखना, अपने दिमाग में बैठा लेना, ये चीज होनी चाहिए, तभी जो टाइम होगा सेम होगा। तो बात करते हैं यहाँ पर, तो देखो इसका जो मास का, ये जो मास है स्मॉल एम, इसका वेट कैसे एक्ट करेगा, नीचे एक्ट करेगा एम जी, कलर दूसरा लेते हैं मेरे भाई, ठीक है। और अगर मैं ड्रैग की बात करूं तो दोनों के इस इसके ऊपर जो ड्रैग लगेगा वो इस डायरेक्शन में लगेगा, ड्रैग जो लगेगा एयर का इस डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है। अब अगर तुम इसको क्वेश्चन का इसको फोर्स की तरह से बैलेंस करोगे, है ना, और ये जो मान लो ये जो मास है ये नीचे इस तरह से मूव करेगा, इसका एक्सेलरेशन होगा ए, ठीक है। अब इसको बैलेंस करो तो ड्रैग जो है एक तरह से फोर्स है, इसको एफ ले लेते हैं हम। तो जब बैलेंस करते हो इसको तो ये आएगा F minus M G that is equal to minus M A. ये हम फोर्स को बैलेंस करना सीखते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में। भाई ये फोर्स ऊपर लग रहा है तो पॉजिटिव ले लिया, ये एम जी नीचे लग रहा है तो ये नेगेटिव ले लिया, इज इक्वल टू सिमिलरली ये जो एम ए है ये नीचे की तरफ लग रहा है इसलिए मैंने माइनस एम ए लिया है। That means net force is equal to mass into acceleration, ये हम पढ़ते हैं न्यूटन सेकंड लॉ में। क्लियर है? अब क्वेश्चन में आप देखो, क्वेश्चन में क्या बोला है कि if air resistance is neglected, question में बोल रहा है if air resistance is neglected, यहाँ देखो ये दिखा हुआ है ना, ये एज्यूम किया हुआ है। अब अगर एयर का रेजिस्टेंस नेग्लेक्ट कर दूँगा ना मेरे भाई, तो ये ड्रैग फोर्स जीरो हो जाता है, ड्रैग फोर्स जीरो हो जाता है तो minus M G is equal to minus M A. Clear है भाई साहब? तो यहाँ से एम जी और ये एम ए मिला। अब आप एक चीज बताओ, ये जो ए है एक्सिलरेशन, जब ये पत्थर नीचे गिरेगा, जब ये पत्थर मेरे भाई नीचे गिरेगा, किस एक्सिलरेशन से गिरेगा? एक्सिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से। तो यहाँ पर ए की वैल्यू क्या हो जाएगी? जी हो जाएगी। ये दोनों जो है कैंसिल हो जाते हैं, कुछ बचेगा ही नहीं। दैट मीन्स इस केस में नेट फोर्स इसके ऊपर क्या लग रहा है? जीरो लग रहा है। नेट फोर्स कुछ है ही नहीं इसके ऊपर, नेट फोर्स है ही नहीं भाई, फ्री फॉल की कंडीशन है। कौन सी कंडीशन है ये? फ्री फॉल की कंडीशन है। सेम चीज तुम्हें यहाँ भी मिलेगी, मान लो ड्रैग फोर्स हो गया माइनस ये capital M G that is equal to capital M minus में और ये ए, है ना। अब ए क्या होगा? जी के इक्वल होगा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, क्योंकि फ्री फॉल वाली कंडीशन में आता है ये। ये सारी कंडीशन क्या है? फ्री फॉल वाली कंडीशन। अब ड्रैग फोर्स जीरो हो जाएगा तो ये आपके पास मिलेगा minus M G that is equal to minus M into G, A G के बराबर हो जाएगा। माइनस से माइनस उड़ गया, एम जी से एम जी उड़ गया, तो इसका मतलब इस केस में भी नेट फोर्स आपके पास कितना लगा?
जीरो लगा। इसका मतलब दोनों केस में नेट फोर्स क्या है? जीरो, यानी कि बाहर से हम कोई फोर्स लगा ही नहीं रहे हैं यार। ये कौन सा केस हो गया? फ्री फॉल। जो अर्थ है इस बॉल को अपनी तरफ अपने फोर्स से खींच रही है, ग्रेविटी वाले फोर्स से खींच रही है, तो ये कौन सी कंडीशन में आता है? फ्री फॉल वाली कंडीशन में। अगर इसके ऊपर नेट फोर्स होता ना तो इसके अंदर एक्सेलरेशन आता, एक्सेलरेशन डिफरेंट होता है। ये जो मैं राइट साइड में ए लिख रहा हूं, ये जो मैं राइट साइड में ए लिख रहा हूं, ये जी नहीं होता, ये फिर कुछ और वैल्यू होती, कुछ और वैल्यू होती। तो उस केस में, उस केस में तब इनका टाइम जो है अलग हो सकता था। क्लियर है? तो आपको यहां पर अब आपको ये आसानी से समझ में आ रहा होगा कि जब एक भारी वस्तु है, एक भारी बॉडी है और एक हल्की बॉडी है, दोनों को सेम हाइट से सेम वेलोसिटी से ड्रॉप करेंगे तो दोनों को ग्राउंड पर पहुंचने में सेम टाइम लगेगा। क्लियर है यहां तक? क्लियर है? तो ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये अपने दिमाग में बैठा लेना भाई। ये सिर्फ कब होगा? जब सेम हाइट होगी और सेम टाइम होगा। क्लियर है मेरे भाई? तो इस क्वेश्चन का आंसर हुआ थर्ड।